आज हम बनाएँगे व्रत में खाने वाला बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता। स्वादिष्ट के साथ साथ हेल्दी भी होता है और इसे बनाना बहुत आसान है। तो आइए फ्रेंड, देखिए इसे मैंने किस तरह बनाया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल PM RASOI में। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गरम कर लिया है और इसमें एक चम्मच घी डाल दिया है। ये व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए इसमें घी डाला है। आप नॉर्मल बनाते हैं तो इसमें तेल भी डाल सकते हैं। दो ग्लास मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब हम इसमें दो हरी मिर्च डाल देते हैं जिसे मैंने बारीक काटा है। एक इंच अदरक का टुकड़ा इसे मैंने कद्दूकस कर लिया है, इसे भी डाल देते हैं। और दो चम्मच मैं इसमें नारियल का बुरादा डाल रही हूँ। इससे जो नाश्ते का टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। ये व्रत वाला नमक है, स्वाद अनुसार डाल देंगे और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई हरी धनिया और आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देते हैं। जीरा को मैंने भूना नहीं है, बिना भुना हुआ जीरा है ये। आप व्रत में इनमें से जो भी चीज़ ना खाते हो स्किप कर दीजिएगा। अब हम इसमें सामा का आटा डालेंगे। तो एक ग्लास मैंने सामा का आटा लिया है, जिस ग्लास से मैंने पानी डाला है उसी ग्लास में इसे मेज़र किया था। दो ग्लास पानी में एक ग्लास सामा का आटा डाल देंगे। पानी हल्का गुनगुना है तो अब हम इसे डाल देते हैं। उबलते हुए पानी में हमें इसे नहीं डालना है, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएँगे। तो इसे हमें गाढ़ा होने तक अच्छी तरह से चलाते रहना है। तो ये देखिए, ये गाढ़ा होने लगा है। तो अब हम इसमें आलू डाल देते हैं। तो एक आलू को मैंने उबाल कर छील लिया था। ये बड़ा साइज़ का आलू है और इसे कद्दूकस कर लिया है। अब आलू को भी हम अच्छी तरह से आटे में मिक्स करेंगे। इसे हमें बिल्कुल चिकना सा मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से। इसमें कोई गुठलियाँ ना हो, बिल्कुल अच्छी तरह से हमें इसे डो के फॉर्म में ले आना है। इसे आप नॉन स्टिक की कढ़ाई में बनाएँ तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये हल्का सा चिपचिपा होता है तो चिपकता है। नॉन स्टिक की कढ़ाई में बनाएँगे तो ये चिपकेगा नहीं। ये देखिए, इसने सारे पैन को छोड़ दिया है। ये बिल्कुल डो के फॉर्म में आ चुका है। तो अब हम इसे हल्का सा ठंडा कर लेते हैं और इसे एक थाली में फैला लेंगे। तो थाली में हम थोड़ा सा घी लगा लेते हैं और इसे हाथों से अच्छे से फैला देंगे। तो घी अच्छे से मैंने थाली में लगा दिया है। अब हम इसमें मिश्रण को डाल के इसे फैला लेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है, जिस तरह सैंडविच होती है बस उतना मोटा ही हमें इसे रखना है। तो ये देखिए, मैंने इसे अच्छी तरह से फैला दिया है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। तो इसे हम रख देते हैं आधा घंटा के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो ये देखिए, आधा घंटा हो गए हैं, ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसे काट लेते हैं।
तो ये देखिए, मैंने इसे चार कोने का काट लिया है। अब हम इसे बीच से भी काट लेते हैं। मैं इसे आठ भाग में कर लेती हूँ। देखिए, आप चाहें तो इसे और भी छोटा कर सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल सैंडविच की तरह बन गए हैं। मैं आप लोगों को निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, आप चाहें तो इसके भी बीच से टुकड़े कर सकते हैं। आपको जिस तरह का पसंद हो आप उस साइज़ का इसे काट लीजिए। गोल, लंबा या आप कोई भी डिज़ाइन इसमें दे सकते हैं। तो अब हम सभी पीसेस को निकाल लेते हैं और फिर इन्हें सेलो फ्राई करेंगे। तो अब मैंने गैस पे पैन को चढ़ा दिया है और इसमें घी डाल दिया है। घी गर्म हो गया है तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं।
तो एक पीस को हम इसमें डाल देते हैं और जब ये एक तरफ से अच्छी तरह से पक जाए तभी हमें इसे दूसरी तरफ पलटना है, नहीं तो ये टूट जाएंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे दूसरी तरफ पलट दिया है। कितना बढ़िया कलर आया है इसका और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। आप इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। ये दोनों तरफ से पक चुका है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसे हल्का सा रोक लेंगे ताकि जो इसका एक्स्ट्रा घी है वो निकल जाए। और इसी तरह से मैं आपको दो डाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, इसमें दो भी फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए, तो इसी तरह से हम सभी स्लाइस को फ्राई कर लेंगे। तो मैंने सभी को फ्राई कर लिया है और मैंने इसे सर्व कर लिया है। यदि आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन की बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।